नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि मैशाइन कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है मैशाइन कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और मैशाइन कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि मैशाइन कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए मैशाइन एक ब्रैंड नेम है मैशाइन कैपसूल के अंदर salt composition colic alciferol 60,000 international unit होता है वितामिन D3 को colic alciferol के नाम से भी जाना जाता है मैशाइन कैपसूल का उपयोग शरीर में वितामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है वितामिन D शरीर में कैलशियम के अवशोशन में मदद करता है शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है जिसकी वज़ा से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। हमारे शरीर में दातों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन D भी बहुत ही जरूरी होता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड़ियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं हड़ियां कमजोर होने की वज़ा से हड़ियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है कैल्شियम और विटामिन D की कमी की वजह से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा औस्टियूमैलिसिया होने पर, औस्टियोपोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्ट्स होने पर भी डॉक्तर मैशाइन कैप्सूल को लेने की सला दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेडी मेरी हो जाती है। और ओस्टियोमालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है। और शरीर के जोडों, हड्डियों वं मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है। किद्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्टर मैशाइन कैपसूर को लेने की सलाह दे सकते हैं. मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती है इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर विटामिन D और कैल्शियम की डॉक्स दे सकता है दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो सही डोज में मैशाइन कैपसूल को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में मैशाइन कैपसूल की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को मैशाइन कैपसूल को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। ज्यादा दोज में मैशाइन कैपसूल को लेने की वज़े से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है। शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है। अब हम डिसकस करेंगे कि मैशाइन कैपसूल को कैसे लेना रिक्मेंडेर होता है। मैशाइन कैपसूल को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। मैशाइन कैपसूल को दूद या पानी के साथ लिया जा सकता है। लेकिन मैशाइन कैपसूल को शाम के समय दूद के साथ लेना ज्यादा अच्छा होता है। आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर मैशाइन कैपसूल को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं। मैशाइन कैपसूल की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको मैशाइन कैपसूल को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की मैशाइन कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। मैशाइन कैप्सूल को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्टरॉल की जाज करवाते हैं, तो कोलेस्टरॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन दी को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए मैशाइन कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मैशाइन कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।